nagpur के नए पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार ने जब से nagpur का चार्ज लिया तब से लेकर अब तक के कई अवैध धंधों पर अंकुश लगा दिया है, तो वहीं nagpur शहर के पुलिस भी परेशान हुए हैं। जी हां, कोविड 19 में दिन रात काम करने वाले पुलिसकर्मी वरिष्ठ पुलिस अधिकारी के मनमर्जी बदली या सस्पेंड किए जाने से पुलिसकर्मियों में हड़कंप सा मचा हुआ है।
सूत्र से प्राप्त जानकारी के अनुसार वाडी पुलिस स्टेशन में कार्यरत पीएसआई प्रशांत देशमुख को तपास पेंडिंग को लेकर सस्पेंड किया। वहीं पीएसआई श्यामराव कावनपुरे की डेढ़ माह में ही बदली कर दी। गौरतलब है कि कावनपुरे को प्रमोशन पर वाडी पुलिस स्टेशन से एमआईडीसी पुलिस स्टेशन में तबादला किया। वह 16 दिसंबर को एमआईडीसी से केवल डेढ़ माह में बदली कर उन्हें कंट्रोल रूम भेज दिया। एक जगह पर बदली होने के लिए दो साल का समय लगता है, लेकिन कावनपुरे की डेढ़ माह में ही कंट्रोल रूम बदली क्यों की गई, यह सवाल पुलिस प्रशासन पर उठ रहा है। सूत्र से जानकारी के अनुसार यह बदली वाडी में पेंडिंग प्रकरण के तपास को लेकर की गई है। वहीं वाडी के एक पीएसआई प्रशांत देशमुख को भी पुलिस आयुक्त ने 20 दिन पहले सस्पेंड का नोटिस जारी किया। दोनों पीएसआई के कारण केवल पेंडिंग तपास प्रकरण ही है। दोनों पीएसआई ने corona में लगातार कार्य किया। देशमुख ने तो वाडी पुलिस स्टेशन में बड़े-बड़े क्रिमिनल को हिरासत में डाला। उनके कार्यकाल में दूसरे राज्य से भी आरोपियों को लाने में अहम भूमिका निभाई। देशमुख का वाडी के क्रिमिनल पर दहशत है। उनके नाम से क्रिमिनल कांपते हैं। ऐसे अधिकारी का निलंबन करना वाडी में चर्चा का विषय बना है। देशमुख सस्पेंड नहीं होने से वाडी के क्रिमिनल खुश नजर आ रहे हैं। पुलिस स्टेशन में कर्मचारियों की कमी के चलते प्रकरण को निकालना मुश्किल होता है। अब केवल पीएसआई को दोषी पकड़ना कहाँ तक ठीक है? पेंडिंग प्रकरण को लेकर थाने के पीआई की क्या जिम्मेदारी नहीं होती क्या? फिर उन पर कार्रवाई क्यों नहीं? यह सवाल भी उठ रहा है। nagpur शहर पुलिस आयुक्तालय के तहत आने वाले पुलिस स्टेशन में अनेक मामले प्रलंबित हो सकते हैं। क्या सभी पर आयुक्त कार्रवाई करेंगे? इन दोनों पीएसआई पर कार्रवाई की शिकायत अब गृह मंत्री तक जा सकती है। वाडी से सौरभ पाटिल, BCN news, nagpur.